अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको मालूम है कि बहुत ज़्यादा लाइब्रेरीज़ जब एक ही जगह पे हम इस्तेमाल करते हैं तो उनकी इनकम्पैटिबिलिटी स्टार्ट हो जाती है और Python के अंदर डिफरेंट प्रोग्राम्स काम करना बंद कर देते हैं। तो उससे बचने के लिए हम डिफरेंट एनवायरनमेंट्स बनाते हैं। सिर्फ ये आप सपोज़ करें कि हमारा तीन मंजिल का मकान है, तो जो नीचे वाली पहला ग्राउंड फ्लोर है उसे हम बेस बोलेंगे या बेस फ्लोर बोलेंगे। तो उसके अंदर हम जितने भी सॉफ्टवेयर्स या लाइब्रेरीज इंस्टॉल करेंगे वो सिर्फ बेस के अंदर ही इस्तेमाल होंगी, ठीक है। तो उससे दूसरे फ्लोर, पहले फ्लोर पे जाएंगे तो उसके ऊपर हम देखेंगे कि इसका नाम हमने डिफरेंट रखा है, तो जो पहले फ्लोर के अंदर लाइब्रेरीज इस्तेमाल होंगी उनको वहीं पे यूज़ करेंगे, वो बेस के साथ मिक्स नहीं होने वाली। इसी तरह अगर ऊपर से ऊपर मंजिलें बनाते बनाते जाएंगे तो जो लाइब्रेरी हर फ्लोर पे इस्तेमाल होगी वो उसी के अंदर ही इंस्टॉल होगी। इसी तरह सॉफ्टवेयर्स भी डिफरेंट वहीं पे इंस्टॉल होंगे। तो अगर हम कंप्यूटर की ज़ुबान में बात करें तो इन सभी फ्लोर्स को हम इन्वायरमेंट्स बोलते हैं। अब इन एनवायरनमेंट्स को क्रिएट कैसे करना है और इनकम्पैटिबल इश्यूज़ जो डिफरेंट एरर्स देते हैं Python के अंदर उनसे कैसे बचना है, उसके लिए हम इन्वायरमेंट्स बनाते हैं। इन्वायरमेंट्स बनाने के कई तरीके हैं। आज हम जिस तरीके को देखने वाले हैं वो कोंडा को यूज़ करके। कोंडा क्या है, ये miniconda क्या है, ये एक सॉफ्टवेयर आप कह लें कि जिसके ज़रिए हम इन्वायरमेंट बना के अपने जो Python के डिफरेंट पैकेजेस हैं उनको एक कंपार्टमेंट के अंदर स्टोर करके उसे फिर यूटिलाइज़ कर सकते हैं। यानी कि हर फ्लोर पे हमने डिफरेंट सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करें, उनके वर्जन डिफरेंस हो सकते हैं और उनकी बहुत सारी चीज़ें डिफरेंट हो सकती हैं। तो टाइम ज़ाया किए बगैर हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमने किस तरीके से इन्वायरमेंट डिफरेंट बनाने हैं। तो सबसे पहले हमने क्या करना है जनाब, गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद हमने यहाँ पे लिखना है miniconda। आप में से बहुत ज़्यादा लोगों ने ऑलरेडी जो है वो Anaconda अपने सिस्टम में इंस्टॉल किया होगा। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप Anaconda रिमूव कर दें, क्योंकि फिर आपको यहाँ से miniconda कमांड लाइन के थ्रू डिफरेंट इंस्टॉलेशन का पता चल जाएगा। फिर यहाँ पे जाएं, विंडो इंस्टॉलर पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपने जो miniconda इंस्टॉल करना है, ठीक है, लेटेस्ट miniconda इंस्टॉलर। तो मैं विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ तो मैं विंडोज़ वाला करूँगा, आप मैक यूज़ करें तो मैक वाला कर लें, लिनक्स यूज़ करें तो लिनक्स वाला। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये 71.2 MB की फ़ाइल हमारे पास यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। अब इस फाइल को इंस्टॉल करने के लिए सिंपली हम क्या करते हैं, आपको पता है, इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद वेट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं, एंड यहाँ पे हम ये ये हमें पूछ रहा है कि add Miniconda three to my path environment variable, ठीक है, इन्वायरमेंट वेरिएबल के पाथ के अंदर इसे ऐड कर दें। तो आप कर सकते हैं register Miniconda three as my default Python 3.9। आप इसको डिफ़ॉल्ट Python 3.9 के थ्रू भी कर सकते हैं कि आपका ये वाला इन्वायरमेंट जो है वो डिफ़ॉल्ट Python 3.9 के साथ जो है वो इंस्टॉल हो जाए। तो मैं बेसिकली इसे कर देता होता हूँ, नेक्स्ट करते हैं तो ये हमारे पास इंस्टॉलेशन इसकी हो जाएगी, ठीक है। मीनवाइल जब इसकी इंस्टॉलेशन हो रही है तो हम और भी किस्म के यहाँ पे डिफरेंट चीज़ें देख लेते हैं। अब इंस्टॉलेशन के दौरान आपको दो से तीन मिनट लग सकते हैं, चार मिनट लग सकते हैं, लेकिन आप सोचिएगा कि आपको इन्वायरमेंट बनाने की ज़रूरत क्या पड़ी। आपने देखा होगा कि अक्सर आपकी लाइब्रेरीज़ काम नहीं करती, ठीक है। जैसा मेरा डिफरेंट किस्म की लाइब्रेरीज़ मेरे अकाउंट में भी काम नहीं कर रही थी, परसों चौथ की बात है, पिछले वीडियोस की बात है, python ka chilla 2.0 में जब हम पढ़ रहे थे तो पांडास प्रोफाइलिंग काम नहीं किया। तो आपने क्या करना है, miniconda एनवायरनमेंट चेंज कर लेना है अगर आपका एक पैकेज काम नहीं करता, ठीक है। तो इसको इंस्टॉल करने के बाद ये इसकी libraries getting started with Anaconda, Anaconda distribution वगैरह दे देता है। मैं इसको रिमूव करता हूँ, इसको मैं बंद कर लेता हूँ। अब यहाँ पे जाते हैं और देखते हैं कि कोंडा लिखने के बाद हमारे पास क्या आता है या anaconda. तो ये देखें, ये आपके पास anaconda प्रॉम्प्ट आ जाएगा। इसको miniconda 3 कहते हैं। इस पर क्लिक करें तो इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा। मैं इसको पिन कर लेता हूँ क्योंकि मैंने बहुत दफ़ा इसे यूज़ करना है। तो इसे जूम इन करते हैं, कंट्रोल दबा के मैं व्हील को स्क्रॉल अप कर रहा हूँ। अब ये बेस एनवायरनमेंट है, यानी कि मेन फ्लोर है, ठीक है। तो अब कुछ कमांड मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। पहली कमांड ये है कि conda environment list, E N V list मैंने ये लिखा तो आप देखें कि यहाँ पे हमारे पास एक ही बेस कमांड है, बेस फ्लोर बना हुआ है, ठीक है। तो इसी बेस फ्लोर के अंदर हम बहुत कुछ कर सकते हैं। अब अगर हमने लिस्ट ऑफ पैकेजेस देखने हैं कि इसके अंदर क्या क्या इंस्टॉल है तो कोंडा स्पेस लिस्ट लिखेंगे तो ये सारे पैकेजेस इसके अंदर ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम डिफरेंट पैकेजेस देख सकते हैं। अब बहुत ज़्यादा और कमांड्स भी हैं जो हमें कारगर साबित हो सकती हैं जब हमने डिफरेंट किस्म के anaconda या miniconda 3 को हमने यूटिलाइज़ करना है। मैं इसकी स्क्रीन बड़ी करता हूँ और यहाँ से मैं इसे थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको भी नज़र आता जाए। अब हम डिफरेंट कमांड के सेट यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम बेसिक कमांड्स देखेंगे। बेसिक कमांड में सबसे पहले आती है कि हमने वेरीफाई कोंडा करना है कि इसका वर्जन वगैरह इंस्टॉल है कि नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए हम कमांड लिखेंगे कोंडा इन्फो, ठीक है, कि कोंडा इसके अंदर कौन सा इंस्टॉल है और उसका क्या वर्जन है। तो यहाँ पे आप देखें आपके पास बड़ी सारी फाइल आई जिसके अंदर वो बता रहा है कि बेस इन्वायरमेंट एक्टिव है इसका, कोंडा का वर्जन 4.12 है, ठीक है। तो आप विंडोज़ 64 यूज़ कर रहे हैं, कोंडा 4.12 है, एडमिनिस्ट्रेटर नहीं है, इसने यूज़ किया जब ओपन किया, और ऑफलाइन मोड फॉल्स है, ठीक है। तो एडमिनिस्ट्रेटर भी फॉल्स है। अगर मैं इसको बंद करूँ, यहाँ से इस पर राइट क्लिक करूँ, anaconda प्रॉम्प्ट पे राइट क्लिक करने के बाद मैं रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करूँ, इसको मैं फुल करता हूँ, तो ये आप देखें कि यहाँ पे अब सी विंडो सिस्टम 32 आ रहा है, ठीक है। अब अगर मैं इसको सिंपली चला देता हूँ तो यहाँ पे यूज़र आ जाता है codanics, ठीक हो गया। तो इस वजह से सिस्टम 32 आएगा, तो that means कि मैंने इसको as an run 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 as administrator चलाया। तो यहाँ पे जो मैं अटका हूँ इसका टाइम स्टैम्प मुझे भेजिएगा। अब कोंडा इन्फो मैंने लिखी थी, पहली कमांड ये होगी जिससे हमें पता चलता है कि वर्जन कौन सा है, ठीक है। ये बेसिक वर्जन वगैरह चेक करने के लिए होता है। अब अगर कोंडा को अपडेट करना है तो सिंपली आपने लिखना है कोंडा अपडेट कोंडा, ठीक है।
इससे आपको पता चल जाएगा कि कोंडा अपडेट हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो यहाँ पे ये कमांड लिखने से आपको कोंडा अपडेट करने का पता चल जाएगा। अब वो कह रहा है कि अपडेट स्पेक्स करने के लिए आपके ये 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 चीज़ें अपडेट होंगी। 4.12 यहाँ पे इंस्टॉल्ड है, लुक here. तो ये कह रहा है कि हाँ अवेलेबल है 4.13 और उसके साथ उसकी डिपेंडेंसीज। डिपेंडेंसीज का मतलब होता है कि जो जो कोंडा इन्वायरमेंट के अंदर चीज़ें थी उनको अपडेट करने के लिए, या जो जो कोंडा के लिए ज़रूरी सॉफ्टवेयर हैं उनको अपडेट करने के लिए, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि अगर आपने प्रोसीड करना है तो येस कर दें, वाई दबा के मैं कर देता हूँ, ठीक है। तो ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाता है कोंडा का अपडेटेड पैकेज। तो कोंडा अपडेट कोंडा आप ज़रूर करें जब भी आपने इंस्टॉल करना है किसी चीज़ को, ठीक है। अब इसके बाद अगली चीज़ आती है कि आपने किसी भी पैकेज को इंस्टॉल कैसे करना है कोंडा के अंदर, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ कोंडा, ठीक है, इंस्टॉल। अब कोंडा इंस्टॉल लिखने के बाद आप जब पैकेज का नेम देंगे तो वो यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। मैं कहता हूँ Python को इंस्टॉल कर लो, एंटर किया तो क्या होगा, आपके सामने उसने बता दिया कि ये पहले से इंस्टॉल्ड है। तो अगर आपने कुछ और इंस्टॉल करना है, मैं कहता हूँ कोंडा इंस्टॉल स्पाइडर, ठीक है। स्पाइडर एक सॉफ्टवेयर, अगर उसको इंस्टॉल करना है तो मैं यहाँ पे इसे लिख देता हूँ, तो ये पूछने लग जाएगा कि आपने इसे इंस्टॉल करना है या नहीं करना, ठीक है। तो आप इस तरीके से डिफरेंट पैकेजेस जो हैं वो इंस्टॉल कर सकते हैं। अब ये एरर क्यों आ रही है, क्योंकि अक्सर कोंडा जो होता है वो चेक करता है डिफरेंट लाइब्रेरीज जो ऑनलाइन मौजूद है, जिन्हें हम चैनल्स बोलते हैं, कि उस पर पैकेज पड़ा हुआ है या नहीं पड़ा हुआ, ठीक है। अगर तो पैकेज पड़ा हुआ है that's great, अगर पैकेज नहीं पड़ा हुआ then it's trying to actually resolve that issue. तो ये देखें ये पैकेज स्पाइडर वाला पड़ा हुआ है, इसको मैं येस करता हूँ, ये इंस्टॉल हो जाएगा। इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि बड़ा पैकेज है। तो ये आप देखें इस तरह आपकी स्क्रीन चलती जाएगी, चलती जाएगी, चलती जाएगी। ये मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करता जा रहा हूँ तो आपका क्या होगा, पैकेज जो है ये इंस्टॉल हो रहा है। तो कुछ इस तरह से प्रोसेसेस चलेंगे। तो होपफुली आपको ये प्रोग्रामिंग का मज़ा भी आ रहा होगा साथ साथ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो यहाँ पे आप फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे। तो स्पाइडर भी एक सॉफ्टवेयर है, जैसे Python है, स्पाइडर जो उसकी आईडी है, जैसे वी एस कोड है, ठीक है। तो आप इस तरीके से उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं यहाँ से इसे जूम इन जूम आउट करके इसे देख सकता हूँ। तो ये थोड़ा सा टाइम लेता होता है जो भी सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, एक टाइम में दो कोंडा भी चला सकते हैं। अगर चलानी हो तो आप ये देखें पीछे उस पर काम चल रहा है, मैंने नया वाला चला लिया है, ठीक है। पीछे उसके ऊपर देखें ये सारा इंस्टॉलेशन जो है वो स्पाइडर की चल रही है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे दूसरा आ गया। अब यहाँ पे आप यहाँ पे देखें ये अभी भी इंस्टॉल हो रहा है पीछे वाले में। मीन वाइल हम यहाँ पे जो है वो लिस्ट ऑफ पैकेजेस देखते हैं, अगली कमांड जो है, ठीक है। बल्कि उससे पहले हम पीछे वाले का इंतज़ार कर लेते हैं, इसको बंद कर लेते हैं। तो हम दो से तीन भी चला सकते हैं, लेकिन ज़ाहिर बात है अगर आपका सिस्टम बहुत हैवी है तो फिर ही चलाएं दो से तीन पैकेजेस, अदरवाइज़ ना चलाएं। ठीक हो गया जी। ये अब पैकेज इंस्टॉल हो रहा है, स्पाइडर इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। अब इसमें कौन-कौन से पैकेजेस इंस्टॉल हैं उसको देखने के लिए हम लिखेंगे कोंडा स्पेस लिस्ट, एंटर करेंगे तो ये हमारे पास पूरी लिस्ट आ गई, ये सारे पैकेजेस इसके अंदर इंस्टॉल्ड हैं, ठीक है। अब हमने जब कोंडा को अपडेट किया, ठीक है, यहाँ पे नीचे आने के बाद हमने कोंडा अपडेट कोंडा लिखा था तो कोंडा अपडेट हो गया था। What if we have to update a package, समझ आई बात की? अगर हमने पैकेज अपडेट करना है, ये ऑलरेडी अपडेटेड है, तो हम पैकेज अपडेट करने के लिए लिखेंगे कोंडा अपडेट, मतलब मैंने Python को अपडेट करना है, क्योंकि यहाँ पे जो Python इंस्टॉल्ड है that is actually 3.9.12। Let's see अगर इसका अपडेटेड पैकेज पड़ा है। मैंने एंटर मारा तो ये सर्च करने लग जाता है। सर्च करते करते ये हमें बताएगा कि अगर आपका पैकेज यहाँ पे मौजूद है, वो कहता है कि ऑलरेडी अपडेटेड है, ठीक हो गया। हालांकि कोंडा का बेस इन्वायरमेंट के अंदर ये अपडेटेड पैकेज नहीं है, 3.9 ही इंस्टॉल्ड है। तो अब हम क्या कर सकते हैं, एक और चीज़ देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हमने किसी कमांड को देखना है कि उसका मतलब क्या है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कोंडा अपडेट माइनस माइनस हेल्प, तो ये हमें बता देता है कि ये कमांड करती क्या है, ये सारी इसकी डिटेल आ गई, ठीक है। मतलब ये कि ये हमें हेल्प जो है ये करती है, माइनस एच लिखेंगे हेल्प करेगी, माइनस एन लिखेंगे तो ये इन्वायरमेंट में चला जाएगा, पी पाथ हो जाएगा, सी चैनल है, ये सारी चीज़ें कोंडा के बारे में आ गई, ठीक है। कोंडा के स्क्रिप्ट ये सारे आ गए हमारे पास। Updated Conda packages to latest compatible version, ये सारा कुछ आ गया। तो ये कुछ बेसिक कमांड्स थी किसी भी चीज़ को देखने के लिए, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे एक नया इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं तो क्या लिखेंगे हम, ठीक है। बेस फ्लोर हो गया, इसके अंदर जो पैकेजेस थे वो भी हमने देख लिए। कोंडा ई एन वी लिस्ट, हमारे पास जितने इन्वायरमेंट ऑलरेडी क्रिएटेड हैं उनकी लिस्ट आ गई। यहाँ पे सिर्फ एक बेस इन्वायरमेंट है। अब मैं नया क्रिएट करूँगा, उसके लिए होगा कोंडा क्रिएट माइनस एन, उसको मैं नाम दे देता हूँ Python या पांडास का, ठीक है, पांडास ई एन वी। नया एनवायरनमेंट मैंने क्रिएट किया, उसको नाम दिया pandas underscore E N V. ये मुझे पूछेगा हाँ जी क्रिएट करना है, मैंने कहना कर दो। तो एनवायरनमेंट की लोकेशन यहाँ पे बता देगा हमें, हम ये एनवायरनमेंट जो है वो क्रिएट हो चुका है। चेक करने के लिए हम कोंडा एनवायरनमेंट लिस्ट लगाते हैं, तो ये हमारे पास पांडा अंडरस्कोर एनवायरनमेंट क्रिएट हो गया। अब इसको एक्टिवेट कैसे करना है, कोंडा एक्टिवेट, फिर लिखना है pandas underscore E N V, same वही स्पेलिंग लिखनी है तो वो एनवायरनमेंट एक्टिवेट हो जाएगा। अब इस एनवायरनमेंट के अंदर हम देखेंगे कोंडा लिस्ट, मतलब कौन-कौन से पैकेजेस इसके अंदर इंस्टॉल्ड हैं, तो कोई भी नहीं इंस्टॉल, ठीक है। अब इंस्टॉल करने के लिए हम क्या लिखते हैं, कोंडा इंस्टॉल Python. सबसे पहले हमने Python इंस्टॉल किया इसके अंदर, ठीक है, तो Python और उसकी डिपेंडेंसीज जितनी हैं वो इंस्टॉल हो जाएंगी। पिछला जो हमारा Python था वो 3.9 था, ये देखें ऑटोमेटिकली 3.10 इंस्टॉल हो गया है, क्योंकि वो बेस Python था उसमें तो वो ही हो रहा था। जितनी देर ये इंस्टॉल होने को लगाता है मैं आपको कुछ डिफरेंट चीज़ें बता देता हूँ, ठीक है। ये पांडास इन्वायरमेंट हमारे पास आ गया। अब इसके अंदर अगर पांडास इंस्टॉल करना है तो आप लगाएंगे पिप इंस्टॉल पांडास। इंस्टॉल किया तो आप देखिएगा कि यहाँ पे पिप जो है पांडास को इंस्टॉल कर रही है, और ये पांडास का पैकेज जो है ये सिर्फ पांडास इन्वायरमेंट के अंदर रहेगा। मतलब ये हम पहले फ्लोर पे चले गए, बेस से निकल के पहले फ्लोर पे चले गए, तो अब जो भी यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे वो पहले फ्लोर में ही रहेगा, ठीक है। तो ये पैकेज इंस्टॉल हो रहा है, सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड नमपाई पांडास और ये सारा कुछ हो गया, ठीक है। अब अगर आपने लिस्ट ऑफ पैकेजेस इंस्टॉल करने हैं तो आप लिखें पिप इंस्टॉल, आगे सभी के नेम, साइपाई नहीं, यहाँ पे लिखते हैं पांडास, नमपाई, फिर बाद में मैट प्लॉट लिब, सीबॉर्न, ठीक है, साइपाई, स्टैट्स, मॉडल, इसके बाद बहुत मशहूर ज़माना जो लाइब्रेरीज हैं साइकिट लर्न, ठीक है, ये सारी यहाँ पे इस इन्वायरमेंट में हम इंस्टॉल करते हैं। जो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है वो यहाँ पे आ जाएगा, जो नहीं इंस्टॉल हो सकती यहाँ पे देखिएगा ज़रा, ignore the following version that requires a different Python version. 1.6 requires Python 3.7 to 3 less than 3.10, मतलब 3.10 पे ये इंस्टॉल नहीं हो सकता, ठीक है। क्या नहीं इंस्टॉल हो सकता, इसमें से कुछ लाइब्रेरीज जो हमने इंस्टॉल करने की कोशिश की है, एंड मोस्ट प्रोबेबली वो स्टैट्स मॉडल्स ये वाली होगी लाइब्रेरी, लेट मी सी, हाँ जी स्टैट्स मॉडल की लाइब्रेरी थी। अब ये यहाँ पे बाकी चीज़ें जो हैं वो इंस्टॉल्ड हो रही हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप डिफरेंट किस्म की चीज़ों को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने एक इन्वायरमेंट के अंदर। तो मोस्टली होता यह है कि लोग डिफरेंट पैकेजेस को डिफरेंट इन्वायरमेंट के हिसाब से इंस्टॉल करते हैं, तो आप अपनी मर्ज़ी देख सकते हैं कि आपने कैसे किसी चीज़ को इंस्टॉल करना है। अब इसके अंदर जो जो पैकेजेस हैं हम कोंडा लिस्ट का पैक लगाएंगे तो वो सारे सारे पैकेजेस इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे अगर आपने ये देखना है कि एक इन्वायरमेंट की एग्जैक्ट कॉपी बनाएं, अगर हम देखें तो अभी हमारे पास इन्वायरमेंट ये पड़े हैं, ठीक है, ये पांडाज इन्वायरमेंट और बेस इन्वायरमेंट, और जो एक्टिव है उसके साथ एस्टेरिक आ जाता है, मतलब पांडाज इन्वायरमेंट एक्टिव है। अगर मैं पांडाज इन्वायरमेंट की एक कॉपी बनाना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, उसके लिए लिखूँगा conda create clone hyphen hyphen clone, इसके लिए लिखूँगा pandas underscore E N V, इसके बाद उसको नेम दूंगा pandas underscore E N V two, ठीक है। हमने क्या किया, कोंडा क्रिएट, कोंडा एक नया एनवायरनमेंट क्रिएट करो, कैसे क्लोन करो पांडास को, सारे के सारे को, इसके पैकेजेस हर एक चीज़, and then name it as pandas environment two, ठीक है। एंटर किया तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा और हमें ये सिंपली पिछले एनवायरनमेंट की पूरी कॉपी बना के दे देगा, ठीक है। ये देखिएगा ये टाइम लेगा कि इतनी फाइल्स हैं इसके अंदर, इतने पैकेजेस इंस्टॉल्ड हैं, तो ये सारी इसकी हमारे पास जो है एक फ़ाइल बन जाएगी। ये थोड़ा टाइम लेगा क्योंकि सारी बातें इंस्टॉल करने के बाद इसे कॉपी करना और ये सारी फाइल्स को कॉपी करने के लिए ये चीज़ें यहाँ पे, अ, सेव होती हैं। अब अगर हमने डायरेक्टरी चेंज करनी है, फॉर एग्जांपल हम सी यूज़र codanics के अंदर मौजूद हैं, ठीक है। अब हम पहले देखते हैं कोंडा ई एन वी लिस्ट, सबसे पहले कि हमने जो एनवायरनमेंट कॉपी किया वो हो गया कि नहीं, तो ये देखें हो गया, ठीक है, ये वाला हो गया। अब यहाँ पे हम यूज़र और फिर codanics के अंदर हैं, मैं सी डी डॉट डेस्कटॉप में चला जाता हूँ, इसके अंदर डी आई आर करके लिखता हूँ, तो यहाँ पे एक फ़ोल्डर है कोंडा का, मैंने बनाया हुआ है सी डी कोंडा, मैं उसके अंदर चला जाता हूँ। आपने अगर वो फोल्डर बनाना है तो आप सिंपल सी कमांड लगाएं मेक डी आई आर, फिर कोंडा बना लें, ठीक है। ये कोंडा के अंदर मैं चला गया हूँ। अब यहाँ पे अगर मैंने अपने इन्वायरमेंट को एक टेक्स्ट फाइल में सेव करना है तो मैं क्या करूँगा, ठीक है, उसको करने के लिए save environment to a text file के लिए मैं लिखूँगा कोंडा लिस्ट, लिस्ट के बाद इसको करूँगा एक्सप्लिसिट, ठीक है, इसको मैं कहूँगा pandas underscore environment dot T X T, ठीक है। हम कोंडा इसके बाद लिस्ट लिखना था, यहाँ पे एल एस टी आ गया, लिस्ट एक्सप्लिसिट इन्वायरमेंट इसके अंदर लिखते हैं, तो ये देखिएगा ये एक टेक्स्ट फाइल में कन्वर्ट हो गया। यहाँ पे मैं जाता हूँ डेस्कटॉप के ऊपर, डेस्कटॉप के ऊपर हमारे पास कोंडा है, कोंडा के अंदर ये चेक करें पांडाज इन्वायरमेंट डॉट टेक्स्ट, तो इसने क्या किया, हमें पूरे के पूरे फाइल की एक टेक्स्ट फाइल बना दी है, ठीक है। तो इस टेक्स्ट फाइल से भी हम अपना इन्वायरमेंट क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी असाइनमेंट, आपने बताना है कि किस तरीके से टेक्स्ट फाइल बनाने के बाद इसको यूज़ करते हुए एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकते हैं। अब एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपने लाइब्रेरीज इंस्टॉल करनी है बहुत सारी, ठीक है, for example NumPy, pandas, matplotlib, seaborn, scikit-learn, SciPy, Plotly, pandas profiling, ठीक है, ये सारी इंस्टॉल करनी है ना, तो आप इसकी एक requirements dot T X T file बना लें। बनाने के बाद इसे सेव करें, यहाँ पे मैंने सेव किया, मैं यहाँ पे लिखूँगा कोंडा इंस्टॉल माइनस आर, उसके बाद requirements dot T X T enter करूँगा। तो जितने पैकेजेस मैंने उसके अंदर बताए हुए हैं ना, conda install, let me see, इसका कोई इशू लग रहा है, यहाँ पे सर्च करते हैं कोंडा इंस्टॉल माइनस आर रिक्वायरमेंट्स, तो यहाँ पे हमारे पास कमांड आ जाएगी। हम ये वाली कमांड भी लगा सकते हैं, conda install minus minus yes file requirement text. Let me see अगर ये काम करती है। बिल्कुल, ये देखें तो ये भी एक हमारे पास आ जाती है, conda install minus minus yes minus minus file और फिर रिक्वायरमेंट्स आ गया डॉट टी एक्स टी। तो इस तरीके से आप इसको भी काम पे लगा सकते हैं और इस तरीके से आपका ये वाला, अ, जो पैकेज है वो भी इंस्टॉल हो सकते हैं जो ऑलरेडी इसके अंदर मौजूद नहीं है। बेसिकली इसको माइनस आर करने के बाद भी इंस्टॉल हो जाना चाहिए था। यहाँ पे बहुत सारे इसके सोल्यूशन बताए होते हैं, तो कोई भी आप यूटिलाइज़ करके देख सकते हैं। खैर इस पे हम टाइम ज़ाया नहीं करते, हम यहाँ से नेक्स्ट चलते हैं। अब यहाँ पे अगर हमने सिंपली एनवायरनमेंट को डीएक्टिवेट करना है तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे डीएक्टिवेट, ठीक है, तो ये एनवायरनमेंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। Otherwise you can also use conda deactivate, ठीक है। अगर हम बेस पे ये यूज़ करते हैं तो क्या होगा, देखिएगा, तो एनवायरनमेंट जो है यहाँ पे डीएक्टिवेट नहीं हुआ क्योंकि बेस के अंदर हम रहेंगे, miniconda यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। अब कोंडा ई एन वी लिस्ट हमने देखी कि कौन-कौन से एनवायरनमेंट हमारे पास बन रहे हैं, तो ये देखें तीन एनवायरनमेंट है हमारे पास। अगर हम एक और बनाना चाहें फाइल से जो कि आपकी असाइनमेंट थी और होपफुली आपने नहीं बनाई होगी, I know that आपने पॉज नहीं की वीडियो और बनाई नहीं है, तो इस वजह से मैं आपको बताता हूँ कि आपने फाइल को यूज़ करके कैसे बनाना है। ये देखें conda create, conda E N V create, E N V create minus minus file, minus minus file करने के बाद हम करेंगे अपनी फ़ाइल का नाम जो मैंने रखा था pandas environment dot T X T, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, कोंडा इन्वायरमेंट क्रिएट करेंगे pandas environment dot T X T से। अगर इसको मैं पांडास थ्री बोल दूं इस फाइल को फॉर एग्जांपल, तो यहाँ पे हमें थ्री लगा के इसको नया इन्वायरमेंट बन जाएगा। देखिएगा थोड़ा सा environment with requirement dot text file needs a name, let me see, Minus n Ammar spec not found, invalid name, try to format other package. इसके अंदर environment and let's see now, yes, no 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 no, explicit not found, txt specs not found. इसका कोई मसला बन रहा है तो हम देखते हैं create environment from text file कैसे करना है। Conda env create, conda env create minus minus file pandas env dot text, conda activate environment with requirement text file not found. Let me see how to create env in conda with txt file. ठीक है, मैंने सिंपल वो लिखा जो चलना चाहिए था। लेट मी सी कि क्या आता है। ओ आई सी, पीछे हम जो काम कर रहे थे यहाँ पे हमें पिप इंस्टॉल करना चाहिए था, ठीक है, वो हमारी एरर थी। खैर चलें, खैर इसको हम देखते हैं। ये आपकी असाइनमेंट भी आप भी देखिएगा, अ, मैं भी देखता हूँ, मैं टाइम ज़ाया नहीं करता इस पर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अगर एक एनवायरनमेंट क्रिएट करके उसके अंदर कोई चीज़ इंस्टॉल करनी है तो हम कैसे करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे एक एनवायरनमेंट क्रिएट करता हूँ, कोंडा क्रिएट ई एन वी करते थे, नहीं, माइनस एन, इसको लिखेंगे बायो ई एन वी, ठीक है, इसका नाम दे दिया बायो ई एन वी, ठीक है। अब इसके अंदर अगर एनवायरनमेंट के अंदर कोई पैकेज इंस्टॉल करना है तो बनाने के बाद इंस्टॉल करने से बेहतर है साथ ही आप पैकेज का नाम लिख दें बायो Python, ठीक है। तो मैंने क्या किया, कोंडा क्रिएट बायो एनवायरनमेंट बनाया और उसके अंदर बायो Python का एक पैकेज इंस्टॉल कर दिया, इंटर किया तो आप देखें ये इस तरीके से ये पैकेज इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा, ठीक हो गया। तो आप बायो Python को इस तरीके से बायो Python का एनवायरनमेंट पैकेज बना के इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि ये बड़ा पैकेज है और बायो Python का पैकेज इस्तेमाल करने के बाद आप इस एनवायरनमेंट के अंदर आके पूरा एक पैकेज जो है उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है।
अगर आपने इसके अंदर पैकेज को सर्च करना है तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। वो कैसे करना है अभी देखते हैं। हम बेसिकली जो बेस Python इन्वायरमेंट है उसके अंदर रह के कि पैकेज की लिस्ट के अलावा पैकेज को सर्च भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं कहता हूँ कोंडा सर्च, फिर आगे पैकेज का नाम देता हूँ, मैं Python दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये सर्च करके ये हमें बता देगा कि Python के कौन-कौन से पैकेजेस जो हैं वो ऑलरेडी अवेलेबल हैं। चेक कीजिए, ये सारे पैकेजेस अवेलेबल हैं Anaconda पे, ठीक है। कोंडा सर्च आर, ठीक है, तो ये आर के पैकेजेस अवेलेबल हैं, ठीक हो गया Anaconda प्लेटफॉर्म पे। तो अगर आपने इंस्टॉल करना है, फॉर एग्जांपल कोंडा इंस्टॉल Python, और आपको पैकेज नेम का नहीं पता तो आप यहाँ से ले सकते हैं। मतलब यहाँ पे आया 3.10.4, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं 3.10.4। तो इस तरीके से आप इंस्टॉल कर सकते हैं डिफरेंट किस्म के पैकेजेस एक ही लाइब्रेरी के अंदर। अगर आपको वर्जन का नहीं पता तो आप कोंडा सर्च करने के बाद उनके वर्जन्स जो हैं वो देख सकते हैं। अगर आप ये कमांड चलती हुई को रोकना चाहते हैं तो क्या आप एस्केप दबाएंगे? नहीं, आपने कमांड को रोकने के लिए कंट्रोल सी दबाना पड़ता है, ठीक है, वाई कर दिया तो कंट्रोल सी से आपकी कमांड रुक जाती है। और अगर कंट्रोल सी काम ना करे तो कंट्रोल बैकवर्ड स्लैश, फॉरवर्ड नहीं बैकवर्ड, ठीक है, कंट्रोल बैकवर्ड स्लैश से ये वाली स्लैश से कंट्रोल के साथ ये वाली स्लैश एक दफ़ा लगाएंगे तो आपकी कमांड रुक जाएगी, या कंट्रोल सी या कंट्रोल के साथ ये वाली, ठीक है। तो इससे कमांड आपकी चलती हुई फ्रोज़न रुक जाएगी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक पैकेज इंस्टॉल करता हूँ और उसको एक जुपिटर नोटबुक के अंदर करूँगा, ठीक है। कोंडा इंस्टॉल नहीं, कोंडा क्रिएट माइनस एन, उसको मैंने नाम दिया जुपिटर एन बी, उसके अंदर इंस्टॉल कर रहा हूँ जुपिटर, ठीक है। अब ये देखिएगा, अभी मैंने एक जुपिटर एन बी के नाम से एक एनवायरनमेंट बनाया और उसके अंदर मैंने जुपिटर को इंस्टॉल करना चाहा, ठीक है। तो अब ये देखें notebook, Jupyter N B convert, जितनी भी उसकी डिपेंडेंसीज है ना जुपिटर नोटबुक की, वो सारी इसमें इंस्टॉल हो जाएंगी, ठीक है। तो आप इससे एक पैकेज इंस्टॉल करने के बाद उसे रन भी कर सकते हैं, ठीक हो गया। आप ये देखिएगा कि कौन-कौन से पैकेज इसके अंदर इंस्टॉल हो रहे हैं जुपिटर की बेस पे। तो इस तरीके से आप एक एनवायरनमेंट को रन करके उसके अंदर सारे पैकेजेस इंस्टॉल कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी की। लेकिन बहुत ज़्यादा मसले मसाइल तब पेश आते हैं जब आपको पता नहीं होता कि कौन से पैकेज की डिपेंडेंसीज कौन-कौन सी हैं। इस वजह से आपको ये जानना ज़रूरी है कि आपने किस पैकेज को किस तरीके से यूज़ करना है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे अब देखिएगा, मैं आपको जुपिटर नोटबुक यहीं से चला के दिखाता हूँ। ये इंस्टॉल होते होते थोड़ा सा टाइम लेती है क्योंकि ये देखें आप I P Y kernel, widgets और सारा कुछ इसमें इंस्टॉल हुआ है, ठीक है। अब मैं कोंडा ई एन वी लिस्ट यहाँ पे लेके आता हूँ तो आप देखिएगा यहाँ पे Jupyter notebook, pandas environment lab और पांडास इन्वायरमेंट 2 ये आ गई है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे conda activate Jupyter dash N B पे जाता हूँ तो आप देखिएगा यहाँ पे जुपिटर एन बी होगी। मैं कोंडा लिस्ट करता हूँ तो इसके अंदर वाले पैकेज देख लेता हूँ कि कौन-कौन से पैकेज चल रहे हैं, ठीक है। तो आप ये देखें कि यहाँ पे Jupyter, Jupyter lab, Jupyter client, Jupyter, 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 ये सारा कुछ चल रहा है। अगर आपने जुपिटर नोटबुक को चलाना है जुपिटर इंस्टॉल करने के बाद, तो मैं यहाँ पे सिंपली लिखूँगा जुपिटर नोटबुक। लिखने के बाद इसको अब चलना चाहिए इसके अंदर। ये देखें ये जुपिटर नोटबुक हमारी रन हो गई है जो कोंडा के अंदर हमने यूज़ की है। और फोल्डर जिसके अंदर हम ये यूज़ कर रहे हैं ये वाली डायरेक्टरी है डेस्कटॉप के अंदर कोंडा और उसके अंदर। तो आप देखें हम जुपिटर नोटबुक ऐसे चला सकते हैं, ठीक हो गया। अब यहाँ पे आप कोई भी फ़ाइल बनाएंगे, फ-, मतलब ये कि मैं यहाँ पे एक फ़ाइल बनाता हूँ और उसको नाम देता हूँ test dot I P Y N B, ठीक है। इसको मैं सेव करता हूँ तो इसके अंदर जाने के बाद आप देखें कि वो फाइल यहाँ पे भी आ गई है। जुपिटर नोटबुक के अंदर इसे मैंने ओपन किया। अब वो कह रहे हैं notebook does not appear to be JSON, unable to use this, ठीक है। तो हम इसको ऐसे करते हैं, इसको यहाँ से डिलीट करते हैं। डिलीट करने के बाद यहाँ पे न्यू फाइल बनाते हैं Python three I P Y kernel के थ्रू, ठीक है। करने के बाद यहाँ पे इस फाइल को ले आते हैं। अब देखें Python का I P Y kernel मौजूद है, क्यों भला? क्योंकि जो हमारा कोंडा इन्वायरमेंट था ना उसके अंदर ये पैकेज इंस्टॉल हुआ होना चाहिए Python का। आप देखिए यहाँ पे Python 3.10 यहाँ पे मौजूद है, ठीक है। तो इस वजह से I P Y kernel यहाँ पे Python का ही सिर्फ आ रहा है। तो अब यहाँ पे आप इसको रन करके भी देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं करता हूँ import seaborn as S N S, यहाँ पे मैंने किया। अब देखते हैं S N S dot load, ये नहीं चल रहा एस एन एस, क्यों भला? हमने यहाँ पे इंस्टॉल ही नहीं किया इसके अंदर सीबॉर्न की लाइब्रेरी। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सीबॉर्न की लाइब्रेरी नहीं है। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, पिप इंस्टॉल सीबॉर्न करें, ठीक है। Let's see, इसको जुपिटर नोटबुक को यहाँ से रन करते हैं तो ये रनिंग कंडीशन में है। आप देखते हैं कि ये कितनी देर लेती है, जितनी देर ये स्टैटिक लगा रहेगा उतनी देर ये देर लेती रहेगी, ठीक है। अब इसको इंस्टॉल करने के साथ साथ आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे रन होने के बाद कितनी देर के बाद यहाँ पे इंस्टॉल हो जाती है। तो आप लाइब्रेरी इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे कोंडा एनवायरनमेंट के अंदर आके इसे चेक भी कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ से अपना जुपिटर नोटबुक जो चलाई है हमने उसे बंद करना है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे आके कंट्रोल सी दबाएं, ठीक है। अगर नहीं बंद होती तो कंट्रोल, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे रनिंग हो रहा है, ये लाइब्रेरी इंस्टॉल हो चुकी है। You may need restart the kernel, यहाँ से रीस्टार्ट किया। करने के बाद यहाँ पे हम पहले इसको चला के देख लेते हैं कि जुपिटर नोटबुक इस तरीके से चल रही है कि नहीं। तो हम करेंगे इंपोर्ट सीबॉर्न एज एस एन एस, इसके बाद करते हैं D F is equal to S N S dot load लोड के बाद हम टैब दबाई डेटा सेट खुद ब खुद आ जाना है। इसके अंदर लिखेंगे टाइटैनिक, करने के बाद S N S dot bar plot, इसके अंदर हम लिखेंगे D F. Let me see, I am just writing something ना, तो इस पर थोड़ा सा टाइम लगेगा। टाइटैनिक का डेटा सेट आएगा और ये इस तरीके से आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो हम इसको डी एफ को यहाँ पे लिखते हैं एक्स इज़ इक्वल टू, बल्कि यहाँ पे एस एन एस की बजाय डी एफ डॉट हेड कर लेते हैं ना, ठीक है। तो ये देखिएगा ये आपके सामने यहाँ पे ये सारा कुछ आ गया है। अगर आपने S N S dot bar plot बनाना है तो आप देखें काम आप यहाँ पे करेंगे, लेकिन यहाँ पे सेक्स आ गया एक्स पे, वाई इज़ इक्वल टू वो हम कर लेंगे age comma hue is equal to वो कर लेंगे class, then data is equal to D F. Let's see, तो ये देखें ये हमारे पास प्लॉट बन गया, ठीक है। मैं इसको कंट्रोल एस करके सेव कर लिया। सेव करने के बाद इसको बंद करता हूँ। यहाँ पे आके हमारे पास लॉग आउट या क्विट करेंगे, क्विट करेंगे तो ये shut down, you have shut down Jupyter notebook, now you can close the tab, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी शट डाउन होगी, तो आप देखें यहाँ पे भी ये जुपिटर नोटबुक हमारी शट डाउन हो गई है। तो बेसिकली होता क्या है कि आप जुपिटर नोटबुक यहाँ पे सिर्फ जुपिटर स्लैश नोटबुक लिखेंगे तो आपकी जुपिटर नोटबुक आपकी उसके अंदर इंस्टॉल, अ, स्टार्ट हो जाएगी इस तरीके से, और उसी फोल्डर के अंदर जाएगी जो आपने ऑलरेडी बनाया हुआ है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद आप दोबारा से जुपिटर नोटबुक को यहाँ से देख सकते हैं, ठीक हो गया। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो वन टू थ्री वही जुपिटर नोटबुक के जो पुराने रूल्स हैं वही चलेंगे। मैं यहाँ से लॉग आउट करता हूँ, लॉग आउट हो गया, यहाँ से क्विट करते हैं तो ये क्विट हो गया। यहाँ पे जाने के बाद अब ये देखें हमारे पास अभी भी हमारे पास यहाँ पे A P I shut down और ये सारी चीज़ें चल रही हैं। हमने क्या करना है, इसको थोड़ा सा टाइम देना है चलने के लिए बेसिकली। तो अक्सर औकात ये हाल्ट हो जाती है, तो आपने वही कंट्रोल सी और बाकी चीज़ें दबानी और थोड़ा सा वेट करना है तो ये बंद हो जाएगी। तो जुपिटर नोटबुक तो हमने चला ली, ठीक है। अब हमने करना ये है कि जुपिटर नोटबुक एक दफ़ा जब रन की है उसके बाद हम इस पैकेज के अंदर आके ये सारा कुछ चला सकते हैं। मैं अब कोंडा डी एक्टिवेट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि अब ऑलरेडी जो पैकेज हमारा मौजूद है उसके अंदर हमने कोई किस तरीके से कोई चीज़ इंस्टॉल करनी है, ठीक है। अब इसके अलावा हम जो चैनल हैं उनको भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, और पिप को भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैंने अगर इन्वायरमेंट कोई रिमूव करना है तो मैं लिखूँगा कोंडा, यहाँ पे for example conda A N V list हमारे पास है जी, ये वाली, ये सारी लिस्ट है। इसमें से मैं टू जो है और बायो इन्वायरमेंट इसे रिमूव करना चाहता हूँ। मैं conda E N V रिमूव ई एन वी लिखूँगा और pandas underscore E N V two इसे रिमूव करना है and then bio underscore E N V, इन दोनों को मैं रिमूव करना चाहता हूँ। तो मैंने सिंपली ये लिखा और ये इन्वायरमेंट्स यहाँ से रिमूव हो जाएंगे, हमारे पास जो ज़रूरी हमारे इन्वायरमेंट्स हैं वो ही बचेंगे। ठीक हो गया। कोंडा ई एन वी लिस्ट यहाँ पे करते हैं, ये अभी रिमूव नहीं हुए तो मैं इसको कोंडा इन्वायरमेंट टू को, पांडाज इन्वायरमेंट टू को रिमूव करना चाहता हूँ पहले। आई सी, कोई मसला जो है वो ये है, भला क्या मसला था, मैंने कोंडा इन्वायरमेंट रिमूव तो लिख दिया, यहाँ पे माइनस एन नहीं लिखा। ठीक है, तो ये देखें एक एक लाइन की वजह से बड़े मसले आते हैं। अनरिकग्नाइज्ड आर्गूमेंट, ओके, एक एक करके रिमूव कर लेते हैं। Conda env list, conda remove env minus minus name, इसके अंदर pandas underscore E N V two कर लेते हैं। Package is not found, the following packages are missing. Oh I see, जो मैं कमांड लगा रहा हूँ ये पैकेजेस की हैं, सॉरी सॉरी सॉरी। तो हमने जब इन्वायरमेंट रिमूव करना है तो उसके लिए जो कमांड यूज़ होनी है वो बेसिकली ये वाली होनी है, कोंडा इन्वायरमेंट रिमूव। ठीक है, conda E N V remove minus N pandas underscore E N V two. तो ये इन्वायरमेंट के अंदर से रिमूव हो रहे हैं। फ़र्क क्या है आप देखिए ज़रा, यहाँ पे कोंडा और रिमूव पहले लिखना है, कोंडा रिमूव कर दो इन्वायरमेंट में से फ्लाम पैकेज, यहाँ पे लिखेंगे कोंडा इन्वायरमेंट को ही रिमूव कर दो। ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं कोंडा लिस्ट, तो देखें आप पांडास टू रिमूव हो गया। ठीक है, ओह, कोंडा इनवी लिस्ट, तो यहाँ से पांडास टू जो है वो रिमूव हो गया। तो इस तरीके से जब आपने इन्वायरमेंट रिमूव करना तो आप लिखेंगे कोंडास, कोंडा ई एन वी रिमूव कर दो माइनस एन, जिसका नाम है बायो ई एन वी। ठीक है, तो आपने इस तरह लिखना है तो कोंडा का इन्वायरमेंट रिमूव करना है। अगर आप लिखते हैं कोंडा रिमूव कर दो इन्वायरमेंट में से माइनस एन, पैकेज का नाम क्या है जी, Python. ठीक है, कोंडा इस इन्वायरमेंट में से Python को रिमूव कर दो। तो जब आप इस तरीके से लिखते हैं तो उस, उसमें से वो इन्वायरमेंट पैकेज रिमूव हो जाता है। ठीक है, package is not found, let me see, यहाँ पे लिखेंगे माइनस माइनस नेम Python, यहाँ पे देखते हैं कोंडा लिस्ट कौन कौन से एनवायरनमेंट हैं इसके अंदर। स्पाइडर को रिमूव करते हैं, ठीक है, यहाँ से स्पाइडर को रिमूव करते हैं, spider. The following packages are missing from the targeted environment. कौन सा एनवायरनमेंट हम टारगेट कर रहे हैं? ओह आई सी, यहाँ पे नेम के बाद इन्वायरमेंट का नेम भी देना है, फिर पैकेज का नेम देना है। तो इन्वायरमेंट का नेम हमारा है बेस, ठीक है, समझ आई बात की। Conda script dot error unrecognized, sorry ये भी नहीं चल रहा। I think there is a problem inside that. For example अगर हम यहाँ पे, यहाँ पे लिखते हैं conda activate pandas underscore E N V, तो इस इन्वायरमेंट के अंदर हम लिखते हैं अगर conda remove E N V minus N pandas underscore E N V, इसके अंदर से अगर हम Python को, पांडास को नहीं, Python को रिमूव करते हैं तो देखते हैं क्या बनता है। हम्म, ये भी नहीं काम कर रहा। That shows के यहाँ पे अगर हम पांडास लिखते हैं ये भी नहीं काम कर रहा। तो इसका मतलब है कि अगर आपने कोंडा रिमूव, आई सी, मेरी गलती है, I am sorry, I am damn sorry, damn sorry कोई लफ्ज़ नहीं होता है, बना लिया हमारे साहब, चलो छोड़ो यार तुसी। तो होता ये है कि जनाबे वाला मैंने जो गलती की है वो ये है। अब देखिएगा कोंडा डीएक्टिवेट करता हूँ मैं, अब मेन बेस में गया हूँ, यहाँ पे लिखना है कोंडा रिमूव। अब यहाँ पे ई एन वी नहीं लिखना क्योंकि एनवायरनमेंट तो हम रिमूव ही नहीं कर रहे। तो यहाँ पे जो चीज़ हमने लिखनी है वो लिखनी है नेम, ठीक है, नेम के बाद पैकेज का नाम। तो मैं यहाँ से अगर स्पाइडर रिमूव करना है इस एनवायरनमेंट में से तो मैं ये लिख दूंगा बेस स्पाइडर। यहाँ पे एनवायरनमेंट का नाम लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे ई एन वी नहीं लिखेंगे क्योंकि रिमूव हम कर रहे हैं स्पाइडर को और नेम बता रहे हैं उस चीज़ का। तो अब देखें ये काम कर गया, समझ आई आपको। तो बेसिकली आपको ये मैं चीट शीट भी दे दूंगा बहुत जल्द, जिसके ऊपर ये सारी चीज़ें लिखी हुई होंगी, ठीक है। अब हमने डिफरेंट वर्जन्स को कैसे इंस्टॉल करना है उसको देखते हैं, ठीक हो गया।
अब यहाँ से ये रिमूव हो जाता है क्योंकि ज़ाहिर बात है अगर इंस्टॉल करने में अच्छा खासा टाइम लगा तो रिमूव करने में भी अच्छा खासा टाइम लगेगा। तो इसको रिमूव करने के बाद अब हम स्पेसिफिक वर्जन्स को अगर इंस्टॉल करना है डिफरेंट लाइब्रेरीज़ के अंदर तो वो देखते हैं, ठीक है। जैसे ये रिमूव होता है वो विल सी. उसके लिए कोंडा क्रिएट और वही जो हमने डिफरेंट किस्म के Python के अगर वर्जन्स इंस्टॉल करने हैं ताकि बहुत सारे लोग जो हैं वो डिफरेंट वर्जन्स के साथ डिफरेंट लाइब्रेरीज़ को यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल 3.4 एक वर्जन है, तो 3.4 वर्जन को यूज़ करने के लिए आप क्या करने वाले हैं, ठीक है, वो हम देखेंगे। उसके बाद हम ये देखेंगे कि वो अगर 3.4 वर्जन को यूज़ किया तो उससे कंपेटेबल जो लाइब्रेरीज़ हैं उन्हें किस तरीके से यूज़ करना है। तो ये सारी चीज़ें इसी के अंदर आने वाली हैं। मैं इसको एक नई विंडो के साथ ओपन कर लेता हूँ ताकि वो पिछली विंडो जो है वो भी चलती रहे। तो अगर वो चल रही है, यहाँ पे लिखता हूँ कोंडा ई एन वी लिस्ट, तो हमारे पास ये इन्वायरमेंट पड़े हुए हैं, ठीक है, बेस, जुपिटर नोटबुक और पांडा इन्वायरमेंट। मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक नया conda create minus N Python को हमने इंस्टॉल करना है 3.4 को, तो इन्वायरमेंट का नाम हो गया पाई थर्टी फोर। इसके अंदर Python is equal to 3.4 हमने इंस्टॉल कर लिया, ठीक हो गया। अब इसको इंस्टॉल करने के लिए हमने सिर्फ इतनी कमांड लिखनी है और इंटर मार देना है, तो एक नया इन्वायरमेंट बनेगा, ठीक है, और उसके अंदर 3.4 जो है वो इंस्टॉल होनी चाहिए। लेकिन बेसिकली ये कह रहा है कि करंट चैनल्स जो हैं उसके अंदर ये चीज़ मौजूद नहीं है, तो हमने पहले तो कोंडा इंस्टॉल चैनल ऐड करने हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कोंडा इंस्टॉल, ठीक है, minus minus channel conda dash forge, conda forge को ऐड करेंगे तो इस तरीके से too few argument must apply command line package और फाइल। ओके, कोंडा फोर्ज के बाद यहाँ पे लिखते हैं, वेट, हम यहाँ पे conda E N V list check करते हैं। लिस्ट चेक करने के बाद यहाँ पे बनाते हैं कोंडा क्रिएट माइनस एन, इसके अंदर बनाते हैं पाई थर्टी फोर। बनाने के बाद पहले हमने इन्वायरमेंट क्रिएट कर लिया, येस कर दिया। येस करने के बाद यहाँ पे मैं लिखता हूँ कोंडा एक्टिवेट पाई थर्टी फोर। करने के बाद सॉरी पाई थर्टी फोर करने के बाद पाई थर्टी फोर एक्टिवेट हो गया। अब यहाँ पे हम चैनल ऐड करते हैं जो चैनल हमने लिखा था। करने के बाद यहाँ पे लिखते हैं Python is equal to 3.4। तो ये हमने कोंडा फोर्ज का चैनल इसके अंदर ऐड कर दिया, ठीक है। चैनल मैं आपको बताता हूँ क्या चीज़ होती है। चैनल जो रेपोजिटरीज होती हैं जहाँ पे पैकेजेस सॉफ्टवेयर्स ऑलरेडी पड़े हैं और वहाँ से हम ले के इंस्टॉल कर रहे होते हैं। तो हमने कोंडा फोर्ज एक चैनल रेपोजिटरी है उसको बोला कि Python 3.4 हमें दो, ठीक है, तो वो हमने इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो चैनल ऐड करने का ये तरीका है। तो इसको थोड़ा सा टाइम लगता होता है, ठीक है।
मीन वाइल हम दूसरी साइड पे जाते हैं तो ये अभी तक जो है वो उसे अनइंस्टॉल कर रहा है, क्योंकि स्पाइडर एक बड़ा पैकेज था। तो यहाँ पे इस तरीके से ये इन्वायरमेंट जो है वो क्रिएट होने के बाद इसमें स्पेसिफिक वर्जन जो हैं वो हम इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक हो गया। तो इस तरह आपका फ्रोज़न रीट्राइंग ये सारा कुछ चलता रहता होता है, लेकिन कभी-कभी जाके आपको एरर मिल जाती है या इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाती है। अभी हमारे पास एरर आया है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे कोंडा इंस्टॉल, इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे Python is equal to three point four, फिर इसके बाद माइनस माइनस चैनल ऐड करेंगे कोंडा डैश फोर्ज वाला, या फिर माइनस माइनस चैनल ऐड करेंगे बायो कोंडा वाला, ठीक है। ये दो चैनल ऐड किए, पहले मैं कोंडा फोर्ज किया था, फिर बायो कोंडा वाला किया है। लेट्स सी कि कौन सा काम करता है। तो ये एरर आ रही है हमारे पास, एरर आ रही है तो हम वर्जन जो है इसका इंक्रीज़ करके देख लेते हैं, क्योंकि अक्सर हमारे पास जो है वो पैकेज उस वर्जन का नहीं पड़ा होता, ठीक है। अब इसको 3.8 करके देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारे पास 3.8 जो है वो पड़ा हुआ है, इंस्टॉल भी हो रहा है, ठीक है। तो मैं इसको बेसिकली कोंडा 3.6 या 7 की तरफ लेके जाते हैं, तो ये फ़ौरन हमें बता देगा कि ये पड़ा हुआ है कि नहीं। तो ये देखें, तो हमारे पास 3.7 पड़ा हुआ है, ठीक है। हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। बेसिकली हमने किया क्या है, असल में हमने पैकेज को एक नए को इंस्टॉल कर लिया है। अब यहाँ पे हमें एक और चीज़ सीखने को मिलेगी, वो क्या है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे हमने कोंडा के एनवायरनमेंट को रीनेम करना है, ठीक है। कोंडा डी एक्टिवेट पे जाते हैं, कोंडा डी एक्टिवेट। अब यहाँ पे हमने कोंडा ई एन वी लिस्ट देखते हैं तो आप देखेंगे कि हमारे पास कोई बात नहीं, यहाँ पे हमारे पास जो Python 3.4 पड़ा है। हमने करना क्या है, बेसिकली इसको रीनेम करना है। तो उसके लिए हम करने वाले हैं conda create minus minus py thirty seven, नया एनवायरनमेंट क्रिएट करना है, माइनस माइनस क्लोन पाई थर्टी फोर, ठीक है। हमने क्या किया बेसिकली, create minus n, wait a minute, हम कर रहे हैं यहाँ पे पुराने को क्लोन कर रहे हैं, ठीक है। Conda create minus minus name, conda create minus minus name py thirty seven और उसको क्लोन करके माइनस माइनस कॉपी या क्लोन थर्टी फोर कर रहे हैं। तो क्या हो रहा है, पिछले इन्वायरमेंट में से नए इन्वायरमेंट जो है थर्टी सेवन का बन के, क्योंकि हमने थ्री पॉइंट सेवन Python इंस्टॉल किया तो हमारे पास वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा टाइम लगेगा, ज़ाहिर बात है ये कॉपी हो रहा है, तो कॉपी होने का वेट करते हैं। तो अब देखते हैं कोंडा ई एन वी लिस्ट हमारे पास क्या बनी है। तो ये हमारे पास देखें थर्टी फोर भी है और पाई थर्टी सेवन भी है। तो हम क्या कर सकते हैं, conda E N V remove py thirty four कर दें। तो बेसिकली क्या किया हमने क्लोन करने के बाद minus N py thirty four होना, ठीक है। तो अक्सर आपको जो है वो कमांड्स जो हैं वो याद करनी पड़ती हैं, फिर जाके आपको समझ आती है कि कौन सी कमांड लगानी है कौन सी नहीं लगानी, ठीक है। ये गई, ठीक है जी, हमारे पास अब वो पाई थर्टी सेवन आ गया। तो इस तरीके से स्पेसिफिक हम जो वर्जन है उसका इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक हो गया। अब अगर हमने देखना है वेयर Python, ठीक है, तो ये हमें बता रहा है कि इस पीसी के अंदर जहाँ जहाँ पे Python इंस्टॉल पड़ा हुआ है वो कहाँ कहाँ पे है। वेयर Python लिखने से ये हमें पता चल गया, ठीक है। तो अगर आपके पास लिनक्स या मैक है तो आप लिखेंगे which minus a Python simply. अब मैंने Python का डैश डैश वर्जन चेक करना है तो सिंपली वही कमांड है, थ्री पॉइंट नाइन पॉइंट ट्वेल्व बेस में है। अगर मैं conda activate pandas underscore E N V करता हूँ, इसके अंदर Python डैश वर्जन लिखता हूँ तो ये थ्री पॉइंट टेन में है। अगर इसमें मैं देखता हूँ कि ये Python कहाँ पे है तो ये इसके लिए ये miniconda का इन्वायरमेंट पांडाज इन्वायरमेंट में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखें जब मैंने वेयर Python यहाँ पे लिखा था तो यहाँ पे miniconda के बेस में आ गया Python, तो ये इन्वायरमेंट में आ गया Python, ठीक है। तो ये पाथ आपको बता देता है कि ये Python कहाँ पे इंस्टॉल है। असल में हर इन्वायरमेंट में सेपरेट Python इंस्टॉल हो रहा है, ठीक हो गया। तो इस तरीके से हम डिफरेंट वर्जनिंग कर लेते हैं। लास्ट चीज़ यहाँ पे आपको बताता हूँ कि अगर हमने पांडाज और नमपाई की स्पेसिफिक लाइब्रेरीज यूज़ करनी है तो भी हम कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं कहता हूँ पिप इंस्टॉल नमपाई, उसका version is equal to one point one one करना है हमने, ठीक है। तो वन पॉइंट वन वन से is equal to, हाँ तो डबल इक्वल टू लगाएंगे तो 1.11 एग्जैक्टली हमारा आएगा। ठीक हो गया। अब नमपाई का अगर हमने फॉर एग्जांपल जो हमारे कमांड लाइंस हैं, ये देखें आप हमारे पास ये इंस्टॉल हो रहा है, हो सकता है इसमें कोई एरर भी आ रही हो, मेंशन अबव नॉट पिप। ठीक है, अब देखते हैं कोंडा लिस्ट, इसके अंदर हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ मौजूद थी पांडास के अंदर। ठीक है, Python 3.10 है, पिप हमारे पास 22 पॉइंट समथिंग है, और हमारे पास नमपाई जो है वो 1.23 है। ठीक है, ऑलरेडी मौजूद है। ठीक हो गया। तो अगर आपने पिप इंस्टॉल बल्कि कोंडा सर्च यहाँ पे लिखते हैं हम पांडास, तो पांडास के जो जो वर्जन मौजूद हैं वो यहाँ पे सारे आ जाएंगे हमारे पास कोंडा के अंदर। अगर मैं चाहता हूँ 1.3.4 करना है तो मैं यहाँ पे लिखूँगा कोंडा इंस्टॉल नहीं pip install pandas is equal to 1.3.5 for example, तो ये इंस्टॉल होगा। अगर आपके पास पहले से ये इंस्टॉल है तो उसे रिमूव करें, कोंडा रिमूव, ठीक है, minus minus pandas E N V, इसके बाद पैकेज माइनस माइनस नहीं minus conda remove minus N pandas E N V और इसके अंदर पांडास। तो इसको हमारा पैकेज जो है वो उसे अनइंस्टॉल करना चाहिए। देखते हैं क्यों नहीं हो रहा। यहाँ पे minus N name pandas environment और उसके बाद हमने पैकेज लिखा है। कहते हैं इसके अंदर पैकेज ही नहीं पड़ा। लेट्स सी, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं pandas P P P P P P P P P ये पड़ा हुआ है 1.4.3 इसमें ऑलरेडी। तो इसको अनइंस्टॉल कैसे करना है, बेसिकली डीएक्टिवेट, अब यहाँ पे लिखते हैं conda remove minus minus name pandas underscore E N V, फिर इसके बाद पांडास। लेट्स सी ये होता है कि नहीं इंस्टॉल। अगेन एरर दे रहा है, ठीक है, the following packages are missing from the target environment. क्यों मिसिंग है? मिसिंग नहीं होना चाहिए। नमपाई को अगर हम करें फेल्ड आ रहा है फिर से। अगर हम Python को करें ठीक हो गया। तो बेसिकली जो पिप इंस्टॉल से किया हमने वो कोंडा इंस्टॉल से रिमूव नहीं कर सकते, that's the point to be noted, ठीक है। तो उसे पिप से ही रिमूव करेंगे, पिप की कमांड्स को हम बाद में देखेंगे। अगर Python यहाँ से रिमूव करना है तो हम कर देंगे, अदरवाइज नो कर देंगे, ठीक है जी। तो ये कुछ कमांड्स थी, ठीक है। और अगर आपको मैं एक मज़े की बात बताऊं कि आप ये सारी कमांड्स को यहाँ पे गूगल पे जाएं और यहाँ पे जाने के बाद आप इसे यहाँ पे पेस्ट करें, बल्कि यहाँ पे लिखें कोंडा चीट शीट, ठीक है, ये लिखें तो ये आपके पास इस तरीके से ये कोंडा की चीट शीट ओपन हो जाएगी। इसके अंदर सारी कमांड्स लिखी हुई हैं, आप इसको प्रिंट करके अपने सामने रखें ताकि आपको पता हो कि जब आपने कोई कमांड यूज़ करनी है तो उसका मकसद क्या है, ठीक है जी। तो आज की इस वीडियो को देखने का शुक्रिया, मिलते हैं अगली वीडियो में जिसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको बहुत ज़्यादा और चीज़ें बताने वाला हूँ। और यहाँ पे एक बोनस टिप लेते जाएँ, how to create Python virtual environment. जो मैंने कोंडा पे बताया, आप Python 3 के साथ ये वाली कमांड लगा के वर्चुअल एनवायरनमेंट उसके भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने उसे देखना हो you can use that one, otherwise conda's environment are enough for now. Take care जी, अल्लाह हाफिज़।